स्वागत है आप सभी का अपने चैनल t10 स्टडी पर। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकाश के परावर्तन के पार्ट फोर के बारे में। इससे पहले मैंने तीन पार्ट ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, जिसमें आप प्रकाश के परावर्तन से संबंधित जितने भी पॉइंट से डिस्कस कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। देखिए, कोरोना के वजह से क्या है, पूरे इंडिया में लॉकडाउन है और दसवीं के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, हो सकता है उनका पढ़ाई बाधित हो चुका होगा इसके कारण। तो मैंने उसी को मद्देनज़र रखते हुए इस चैनल पर सिर्फ दसवीं के लिए सेशन स्टार्ट किया है। तो जितने भी स्टूडेंट्स होंगे आपके आसपास, अगल-बगल में या रिलेशन में, सबको ये लिंक शेयर कर दीजिएगा ताकि वो अपना पढ़ाई कंटिन्यू रख पाएँ। इस चैनल पर आपको science से रिलेटेड टोटल टॉपिक पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। देखिए, आज का हमारा टॉपिक है गोलीय दर्पण। क्या है? spherical mirror आज हम लोगों का टॉपिक है। गोलीय दर्पण क्या होता है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लें गोलीय दर्पण क्या है। तो किसी खोखले गोले का वह भाग जिसका एक तल परावर्तक हो, उसे क्या कहेंगे? गोलीय दर्पण। अब देखिए, यहाँ पर बात नहीं बनी। गोलीय दर्पण हमने तो बस परिभाषा बता दिया, हो सकता है आपको समझ में नहीं आया होगा। तो चलिए हम फिगर से देखते हैं। मान लीजिए ये आपका एक खोखला गोला है, ठीक है। क्या है? खोखला गोला है। और अगर हम इसको बीच से डिवाइड करें, क्या करें, अगर मान लीजिए इसको हम बीच से डिवाइड करें कुछ इस तरीके से, ठीक है, कुछ इस तरीके से डिवाइड करें, तो देखिए इस तरीके से डिवाइड करने के कारण क्या होता है, हमारे सामने दो तरीके के शेप बन करके आते हैं। कितने? दो तरीके के शेप बन करके आते हैं। अब क्या करते हैं, हम इसको अंदर से रंगते हैं। देखिए अब दो ही सिचुएशन बनेंगे, या तो हम इसको बाहर से कुछ इस तरीके से रंगेंगे, ठीक है, या नहीं तो अंदर से इस तरीके से रंगेंगे। दो ही सिचुएशन बन रहे हैं ना, या तो बाहर से रंगना या तो फिर अंदर से रंगना। तो देखिए जब हम इसे बाहर से रंगेंगे तो ये जो आंतरिक भाग हो गया ये आपका परावर्तक होगा, ठीक है। और अगर अंदर से रंगे हैं तो ये जो आपका बाहरी भाग है ये क्या होगा, आपका परावर्तक होगा। तो ये जो दो प्रकार के दर्पण बन करके आए आपके सामने, ये किसी न किसी खोखले गोले का ही तो भाग है ना, ठीक है। तो किसी खोखले गोले का वह भाग जिसका एक सतह परावर्तक हो, चाहे अंदर वाला धंसा हुआ पार्ट या बाहर की ओर उभरा हुआ पार्ट परावर्तक हो, उसे क्या कहेंगे? दर्पण कहेंगे, ठीक है। तो परिभाषा समझ में आ गया होगा क्या है, किसी खोखले गोले का वह भाग जिसका एक तल क्या हो, परावर्तक हो, उसे क्या कहेंगे? गोलीय दर्पण। अब देखिए जैसा भी मैंने पिक बनाया तो आपको पता चल गया होगा कि दो तरीके के शेप बन रहे हैं। इसका मतलब गोलीय दर्पण कितने प्रकार के? दो प्रकार के बन करके आ गए। कौन कौन से? तो देखिए गोलीय दर्पण दो तरीके के, एक तो बने आपका उत्तल दर्पण, क्या बन के आ गया एक उत्तल दर्पण, और एक क्या बन के आया अवतल दर्पण। तो उत्तल और अवतल किसे कहेंगे? तो देखिए नाम से याद रखिएगा, उत्तल, उत्तल को हम ऐसे बोल सकते हैं ना, उठल या उठा हुआ, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं। तो देखिए जब हमने बनाया था दर्पण तो हमारा दो तरीके से दर्पण बन के आया था। एक ऐसा वाला आया था, ठीक है, और एक कैसा वाला आया था, ऐसा आया था जिसका अंदर से धस रंगा हुआ था, ठीक है। दो तरीके के दर्पण बन के आए थे। तो देखिए वैसा गोलीय दर्पण जिसका ये परावर्तक सतह धंसा हुआ हो, देखिए ये परावर्तक सतह धंसा हुआ है, तो जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ है वह अवतल दर्पण, और जिसका परावर्तक सतह उभड़ा हुआ है, ये परावर्तक सतह है उभरा हुआ है, तो उसे क्या कहेंगे, उत्तल दर्पण, ठीक है। तो वैसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक सतह उभड़ा हुआ हो क्या कहेंगे, उत्तल दर्पण, और जिसका धंसा हुआ हो उसे क्या कहेंगे, अवतल दर्पण। तो चलिए ये उत्तल दर्पण का पिक है आपके सामने, देख सकते हैं इसको। अगला है आपका अवतल दर्पण। तो मैंने अब जस्ट बताया अवतल दर्पण क्या है। वैसा गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक सतह धंसा हुआ हो उसे क्या कहेंगे, अवतल दर्पण। जैसा कि ये देखिए ये परावर्तक सतह इसका धंसा हुआ है। उम्मीद करते हैं कि ये सारा पॉइंट आपको समझ में आया होगा। चलिए आगे हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए गोलीय दर्पण से रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, उसके बारे में भी हम लोगों को जानना बेहद ज़रूरी है। जैसे देखिए मैंने अभी जस्ट बताया था, थोड़ा इसको हम जूम करके बताते हैं आपको। देखिए ये क्या है, एक खोखला गोला है। क्या है, एक खोखला गोला है, ठीक है। अब जब हम इसको बीच से डिवाइड करेंगे कुछ ऐसे, ठीक है, तो यहाँ पर हमें दो तरीके के दर्पण मिलेंगे, एक ये दर्पण मिलेगा और एक ये दर्पण मिलेगा। तो इसका परावर्तक सतह इधर से है, है ना, क्या है, इसका परावर्तक सतह ये है और इसका परावर्तक सतह ये है। तो ये धंसा हुआ है और ये उभड़ा हुआ है, तो उभरा वाले को क्या बोलेंगे, उत्तल दर्पण, और धंसे हुए वाले को क्या बोलेंगे, अवतल दर्पण कहेंगे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट्स हैं, हम लोग सारे पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे देखिए सबसे पहला पॉइंट आता है आपका ध्रुव। क्या आता है, ध्रुव। ध्रुव क्या है, तो देखिए ये जो गोलीय दर्पण है इसका जो ये जो पॉइंट होता है, कौन सा पॉइंट, ये पॉइंट, इसको बोलते हैं ध्रुव। यानी गोलीय दर्पण का जो मध्य बिंदु होता है उसे क्या बोलते हैं, ध्रुव बोलते हैं। तो वही चीज़ मैंने यहाँ लिखा है कि गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण के मध्य बिंदु को क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं। नेक्स्ट है वक्रता केंद्र। वक्रता केंद्र क्या होता है कि ये जो दर्पण बना है या किसी न किसी खोखले गोले का एक भाग है, तो जिस खोखले गोले का भाग था उसी के केंद्र को क्या कहेंगे, वक्रता केंद्र कहेंगे, ठीक है। तो क्या कहेंगे, गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को क्या कहेंगे, वक्रता केंद्र कहेंगे। नेक्स्ट है आपका वक्रता त्रिज्या। वक्रता त्रिज्या क्या है, तो गोलीय जिस, जिस दर, गोलीय दर्पण जिस गोलीय दर्पण की त्रिज्या को क्या कहेंगे, वक्रता त्रिज्या। जैसे कि यहाँ देख लीजिए, ये एक गोलीय दर्पण है और ये क्या है, इसकी त्रिज्या है। अगर मान लेते हैं कि एक गोला था तो इसकी एक त्रिज्या बन रही थी, ओरिजिन से परिधि को मिलाने वाली रेखा को क्या बोलते हैं, त्रिज्या ही बोलते हैं ना, ठीक है। तो याद रखिएगा त्रिज्या क्या है, वक्रता त्रिज्या, गोलीय दर्पण की त्रिज्या को ही वक्रता त्रिज्या कहते हैं। नेक्स्ट है आपका मुख्य अक्ष, तो देखिए इसमें देखिए ये आपका वक्रता केंद्र और ये एक ध्रुव, ठीक है। तो इस दोनों को ये जो मिलाने वाली रेखा है इसी को क्या बोलते हैं, प्रधान अक्ष कहते हैं। तो वही पॉइंट मैंने लिखा है, क्या कहा, प्रधान अक्ष क्या है, ध्रुव से वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं, प्रधान अक्ष कहते हैं, ठीक है। अब है एक पॉइंट फोकस, ठीक है। फोकस क्या है, प्रधान अक्ष के समांतर आने वाली किरण दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है उसे क्या कहते हैं, दर्पण का फोकस कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर एक दर्पण कुछ इस तरीके से बनाया, ठीक है, ये इसका प्रधान अक्ष। अब ये प्रधान अक्ष के समांतर कोई भी light आएगी तो दर्पण से परावर्तन के बाद ऐसे आएगी, तो ये जो प्रधान अक्ष के जिस भी पॉइंट को ये काटेगा वही इसका क्या होगा, फोकस होगा। तो याद रखिएगा वही पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखाए हैं। अब देखिए कुछ और पॉइंट पूछे जाते हैं, जैसे गोलीय दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध होता है, पूछा जाता है एग्जाम में। तो देखिए गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, याद रखिएगा, ठीक है। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, या कह लें गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होता है वह फोकस दूरी की दोगुनी होती है। ये जो पॉइंट्स हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये दोनों याद रखिएगा। चलिए अब अगला पॉइंट है आपका गोलीय दर्पण के लिए किरण आरेख की बनावट। तो ये सब हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे।